बॉर्णिंग तो ओल दो ग्यूवर्स दिस द्रुव यूर हेल्थ कोच और आज हम आपको बताएंगे ब्राउन राइस और वाइट राइस के बारे में और दोनों में से कौन सा राइस आपके लिए बहतरीन होगा इस बारे में हम आज आपको बताएंगे राइस जो है वो बहुती अलग-अलग shapes में, sizes में और colors में available है अगर हम बात करें तो brown rice है, white rice है, black rice है, red rice है अलग-अलग तरीकी के राइस होते हैं, जिनमेंसे आज हम आपको दो तरीकी के राइस के बारे में बताएंगे और उनके benefits बताएंगे कि कौन सा राइस आपके लिए बहतर होगा white rice, सबसे जादा इस्तमाल होने वाला rice जो है, वो white rice होता है और brown rice, जो recognized है कि ये एक healthy option है white fibrous brand है इसमें, जो nutritious germ है वो भी included है, क्योंकि अभी तक ये process नहीं हुआ है और इसके उपर जो छिलका है उसको निकाला नहीं गया and the carb rich endosperm, ये complete package हो गया, पर अगर हम white rice की तरफ देखें, तो white rice has very less and very few essential nutrients और empty calories हैं सिरफ तो brown rice जो है, वो एक complete package हो जाता है इसी तरीके से, अगर हम देखें तो brown rice जो है, white rice से ज़्यादा nutrient values होती हैं इसके अंदर अगर आप इदर देखेंगे तो it is packed with fiber and antioxidants, बहुत सारे fiber rich properties हैं इसकी और antioxidants में बहुत ज़्यादा rich होता है अगर हम देखें vitamin B1, B3, B6, manganese, magnesium, phosphorus, iron, zinc इन सबकी मात्रा brown rice में white rice से कही ज़्यादा है अगर देखें 6%, 8%, 7%, 45% manganese है as compared to 24% in white rice और brown rice जो है, it also helps in lowering blood sugar levels इस तरीके से अगर हम compare करें तो जाहिर से बात है कि brown rice एक बहुत ही healthier और nutritious option है healthy रहने के लिए, fit रहने के लिए rather than eating white rice, आप brown rice को एक healthier option रख सकते हैं thanks for watching the video, see you in the next video thank you